Arduino के ऊपर एग्जाम में एक शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन आने वाला है और इसलिए आज हम उसी का अभ्यास करेंगे। सबसे पहले तो हमें ये समझना पड़ेगा कि Arduino is based on micro controller. अब तुम्हारे मन में सवाल आ रहा होगा कि माइक्रो कंट्रोलर का मतलब क्या होता है। सबसे पहले मैं तुम्हें ये बताता हूँ कि माइक्रो प्रोसेसर का मतलब क्या होता है, ताकि आपको कंपैरिजन करने के लिए कुछ ना कुछ मिले। Micro processor is responsible for doing multiple activities, और अगर माइक्रो कंट्रोलर की बात की जाए तो micro controller is responsible for doing single activity. For example camera, camera single activity करने के लिए डिजाइन किया गया है, राइट। तो now the moral of the story is micro controller is responsible for doing single activity and Arduino is based on micro controller. अब Arduino की ये जो अलग अलग कंपोनेंट्स हैं, उन कंपोनेंट्स का अभ्यास हम करने वाले हैं। मैं क्या करने वाला हूँ अभी, ये जो स्क्रीन है इसको थोड़ा सा जूम करने वाला हूँ टू this diagram, ताकि आप इस डायग्राम को थोड़ा सा क्लियरली देख सको और स्क्रीन के बाहर रह के मैं आपको इस डायग्राम को एक्सप्लेन करूंगा या बेसिकली इस डायग्राम के अलग अलग कंपोनेंट समझाऊंगा। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि Arduino का जो एग्जैक्ट ओरिजिनल डायग्राम है वो ये है, बट अगर आप एग्जाम के लिए वीडियो देख रहे हो तो एग्जाम में आपको इतना ज़्यादा फैंसी डायग्राम ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है। एग्जाम में आप या तो ये डायग्राम ड्रॉ कर सकते हो या तो नोट्स के अंदर जो डायग्राम मैंने ड्रॉ करके रखा है वो डायग्राम ड्रॉ कर सकते हो। वो डायग्राम ज़्यादा एग्जाम स्पेसिफिक है और इसीलिए ज़्यादा बेटर है, बट फिर भी अगर आप ये डायग्राम ड्रॉ करना चाहते हो that is totally fine. अब हम डायग्राम को समझना शुरू करते हैं। अब सबसे पहले हम समझते हैं एनालॉग इनपुट पोर्ट को। ये जो पोर्ट आपको दिखाई दे रहा है इस पोर्ट को हम कहते हैं एनालॉग इनपुट पोर्ट। ये पोर्ट एनालॉग इनपुट एक्सेप्ट करता है, मतलब एनालॉग इनपुट एक्सेप्ट करना ये इस पोर्ट का काम होता है। अब इस पोर्ट के अंदर from A zero to A five ये सिक्स टोटल पिन्स होती है और इन पिन्स को हम कहते हैं एनालॉग इनपुट पिन्स। अब हम ये समझते हैं कि डिजिटल इनपुट आउटपुट का मतलब क्या होता है। डिजिटल इनपुट आउटपुट के अंदर from D zero to D thirteen total fourteen pins होती है। अब तुम्हारे मन में ये सवाल आ रहा होगा कि डिजिटल इनपुट आउटपुट का मतलब क्या होता है। डिजिटल इनपुट आउटपुट का मतलब होता है कि यहाँ पे इनपुट भी होता है और आउटपुट भी होता है, क्योंकि यहाँ पे तो बस इनपुट हो रहा था ना, बट यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इनपुट नहीं होता, यहाँ पे इनपुट भी होता है और आउटपुट भी होता है। बट क्या और कैसे, देखो जैसे कि मैंने तुम लोग को बोला था कि यहाँ पे from D zero to D thirteen चौदह पिन्स होती है, तो सबसे पहले हम डी जीरो और डी वन इन दो पिन्स को देखते हैं, क्योंकि ये दो पिन्स जो काम करती है वो काम बाकी पिन से अलग होता है। तो देखो अभी डी जीरो और डी वन ये जो दो पिन्स होती है, ये दो पिन्स डिजिटल इनपुट आउटपुट के लिए यूज नहीं की जाती, बट सीरियल इनपुट आउटपुट के लिए यूज की जाती है। अब सीरियल इनपुट आउटपुट का मतलब क्या होता है? सीरियल कम्युनिकेशन का मतलब ये होता है, या ये इसीलिए किया जाता है ताकि ये जो Arduino बोर्ड है इसको बाकी के जो सीरियल डिवाइसेस है, जैसे कि फॉर एग्जांपल कंप्यूटर, जैसे कि फॉर एग्जांपल सेंसर वगैरह वगैरह वगैरह, इस Arduino बोर्ड को उन सारे के सारे सीरियल डिवाइसेस के साथ डेटा एक्सचेंज करने के लिए मिल सके। या तुम ऐसे भी कह सकते हो कि इस बोर्ड के साथ और उनमें से किसी एक सीरियल डिवाइस के साथ इन दोनों के बीच में डेटा एक्सचेंज हो सके। तो अभी हमने ये देखा कि D0 और D1 ये दो पिन्स क्या काम करती है। अब हम ये समझते हैं कि D2 से लेकर तो D13 ये सारे के सारे पिन्स क्यों यूज़ की जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे नाम लिखा है डिजिटल इनपुट आउटपुट, तो ये जो D2 से लेकर तो D13 ये जो सारे के सारे पिन्स होती है, इन पिन्स को डिजिटल इनपुट आउटपुट के लिए यूज किया जाता है। तो अभी तक हमने समझा कि एनालॉग इनपुट क्या होता है और डिजिटल इनपुट आउटपुट का मतलब क्या होता है। अब यहाँ पे होता है एक यूएसबी जैक, इसके मदद से या यहाँ से तुम पीसी को कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे बीच में माइक्रो कंट्रोलर होता है which is very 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 important. अब माइक्रो कंट्रोलर क्या करता है, देखो जैसे कि मैंने तुम लोग को स्टार्टिंग में ही बोला था कि micro controller is designed for doing a specific task, तो ये भी माइक्रो कंट्रोलर एक स्पेसिफिक टास्क ही करने वाला है, या बेसिकली ये सिंगल टास्क, मतलब बेसिकली वही। अब जो भी सिंगल टास्क या जो भी स्पेसिफिक टास्क ये माइक्रो कंट्रोलर करेगा, उस टास्क को पहले प्रोग्राम तो करना पड़ेगा। तो वो प्रोग्राम जो हम करते हैं वो पीसी के ऊपर होता है, ठीक है। मतलब पीसी के अंदर वो प्रोग्राम बनेगा और फिर वो प्रोग्राम माइक्रो कंट्रोलर के अंदर जाएगा और फिर ये जो माइक्रो कंट्रोलर है वो उस प्रोग्राम के अकॉर्डिंग रन करेगा या बेसिकली काम करेगा। ओके, अब माइक्रो कंट्रोलर हो गया। अब यहाँ पे एक टेस्ट एलईडी होता है जो पिन नंबर 13 के साथ कनेक्टेड होता है, ठीक है। और ये टेस्ट एलईडी क्यों यूज किया जाता है? This test LED is used for testing purposes. अब हम और एक इंपॉर्टेंट चीज देखने वाले हैं which is RX and TX। जब Arduino बोर्ड कुछ रिसीव करता है तो तब RS लाइट ब्लिंक करता है, और जब Arduino कुछ भी सेंड करता है तब TX लाइट ब्लिंक करता है। ओके, ये है RX और TX के पीछे की साइंस। और अब और अब इन सब चीजों के बाद नंबर आता है पावर जैक का। पावर जैक का इस्तेमाल पावर सप्लाई को लेने के लिए किया जाता है और पावर जैक के पीछे की और एक साइंस तुम्हें समझने की जरूरत है विच इज जब तुम इस Arduino बोर्ड को पीसी के साथ कनेक्ट करते हो तब इस Arduino बोर्ड को पीसी पावर प्रोवाइड करता है, बट जब तुम इस कनेक्शन को हटा देते हो तब तुम्हें इस Arduino बोर्ड को वैसे नॉर्मली प्लग लेकर कनेक्ट करना पड़ता है। ओके, ये तुम्हें समझने की जरूरत है। अब हम ये समझते हैं कि ECSP का मतलब क्या होता है। देखो, जब भी तुम ये खरीदते हो ना तब उस पे एक फ्रेमवेयर होता है। अब तुम्हारे मन में ये सवाल आ रहा होगा कि फ्रेमवेयर का मतलब क्या होता है। It is a permanent software programmed into a read only memory, ठीक है, ये फ्रेमवेयर का मतलब होता है। तो जब तुम ये खरीदते हो इस पे एक फ्रेमवेयर होता है। ओके, तो अभी ये जो फ्रेमवेयर होता है ना, अगर तुम्हें इस फ्रेमवेयर को चेंज करना है या इसको हटाना है या इसको मॉडिफाई करना है, ऐसा कुछ करना है, तो इसके लिए ICSP का इस्तेमाल किया जाता है। अब तुम्हारे मन में सवाल आ रहा होगा कि ICSP का मतलब क्या होता है। ICSP का मतलब होता है इन सर्किट सीरियल प्रोग्रामिंग। तो बेसिकली ये उस फर्मवेयर को रिमूव और मॉडिफाई कर सकता है। अब आखिरी में इन सब चीज़ों को पढ़ने के बाद हमारे पास आता है ये रीसेट। रीसेट का मतलब क्या होता है या ये क्यों यूज़ किया जाता है? Reset is use to reset the Arduino board, simple as that. अब तुम्हें आखिरी जो चीज़ समझने की ज़रूरत है वो ये है कि Arduino में अलग-अलग माइक्रो कंट्रोलर्स हो सकते हैं, बट जो माइक्रो कंट्रोलर लेटेस्ट है वो है एटी मेगा 328P। अब ये जो माइक्रो कंट्रोलर है जिसका नाम मैंने आपको अभी बोला, वो micro controller most of the recent Arduino boards में यूज़ किया जाता है। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, और ये हमारा Playlist है, इस Playlist में आपको इस सब्जेक्ट के सारे के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। Thank you so much.